नमस्ते फ्रेंड्स, मैं मधुलिका Food Connection में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए बेकरी स्टाइल पाइनएप्पल पेस्ट्री की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे हम बनाएंगे बिना ओवन के। जी हाँ, कढ़ाई में बहुत ही आसानी से हम बिना अंडे बिना बटर के इसे बनाएंगे भी और साथ ही में घर का बना हुआ पाइनएप्पल क्रश भी बनाएंगे, जिससे कि इसे हम डेकोरेट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना।
सबसे पहले हम एक पाँच इंच का स्क्वायर केक टिन तेल से अच्छे से ग्रीस करेंगे। चारों तरफ नीचे बॉटम सब साइड में अच्छे से तेल लगा दें। अब हम यहाँ पर एक पार्चमेंट पेपर का पीस भी लगा देंगे और इसे भी तेल से ग्रीस कर लेंगे और साथ में ऊपर थोड़ी सी मैदा डालकर मैदा से भी डस्ट कर लेंगे। ऐसा करने से केक बहुत ही अच्छे से डीमोल्ड होता है और कढ़ाई में बेक करने पर इसका बॉटम भी जलता नहीं है। तो जब आप कढ़ाई या प्रेशर कुकर में इस तरह से केक बेक कर रहे हैं तो नीचे इस तरह से पेपर लगाएं। अब हम केक बैटर के लिए एक बोल में चौथाई कप तेल लेंगे और आधा कप पिसी हुई चीनी लेंगे और वन फोर्थ कप हम यहाँ पर फ्रेश दही लेंगे और तीनों चीज़ों को हम खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मिक्स करने से और बीट करने से केक बहुत ही soft और स्पॉन्जी बनता है। अब हम यहाँ पर एक चम्मच विनेगर और एक ही स्पून हम यहाँ पर पाइनएप्पल एसेंस का डाल लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। और कलर के लिए हम थोड़ा सा येलो Food कलर डालेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। पाइनएप्पल केक स्पॉन्ज में इस तरह से कलर डालने से बहुत ही अच्छा इसका लुक आता है। अब हम यहाँ पर एक छलनी रखेंगे। छलनी में एक कप मैदा डालें, साथ ही हम यहाँ पर दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर और साथ ही में दो टेबलस्पून हम यहाँ पर कॉर्नफ्लावर डालेंगे। इससे केक बहुत ही soft और spongy बनता है। और साथ ही में हम यहाँ पे एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और साथ ही में आधा टीस्पून हम बेकिंग सोडा डालकर इसे छानते हुए यहाँ पे मिक्स करेंगे। आज हम यहाँ पे पाइनएप्पल पेस्ट्री बना रहे हैं, उसमें यह केक से बहुत ज़्यादा soft और मॉइस्ट होता है, इसलिए हम यहाँ पर मिल्क पाउडर और कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरह से छानते हुए हम यहाँ पर अब इसमें धीरे धीरे पानी डालेंगे और एक केक का बैटर बना लेंगे। पानी जब भी आप डालें इसमें धीरे धीरे ही डालें। अब हम यहाँ पर करीब थ्री फोर्थ कप का पानी का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन पानी आप एक साथ ना डालें, धीरे धीरे डालते जाएं और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएं। मैं यहाँ पर इसे कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स कर रही हूँ और अब देखिए केक का बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो मैंने इसमें थोड़ा पानी और मिला दिया है। तो इस तरह से ज़रूरत के मुताबिक आप इसमें पानी डालते जाएं, मिक्स करते जाएं। आप यहाँ पे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर सभी चीज़ें यहाँ पे रूम टेम्परेचर पर रखी होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा केक का बैटर बन चुका है। अब हम यहाँ पर जो केक का मोल्ड हमने तैयार किया था वह केक का मोल्ड आप यहाँ पे डाल दें और इसे हम अच्छे से फिल कर देंगे। तो केक का बैटर इसमें मोल्ड में जा चुका है। केक जब भी आप बनाएं पहले से आप कढ़ाई को, प्रेशर कुकर को या ओवन को प्रीहीट करने रख दें। उसके बाद में केक का टिन तैयार करें और उसके बाद ही आप केक का बैटर तैयार करें। तो इस तरह से मेरी कढ़ाई पहले से ही दस मिनट पहले से लो फ्लेम पर अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसका मैंने जो नीचे एक रैक रिंग भी रख रखी है, आप कोई भी यहाँ पे स्टैंड रख सकते हैं। और इसके सेंटर में हम इस केक मोल्ड को रखेंगे और करीब 30 मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से बेक कर लेंगे। यदि आप ओवन में बेक करना चाहते हैं तो 180 डिग्री पर प्री हीटेड ओवन में thirty to thirty five minute के लिए बेक कर लें।
अब 30 मिनट्स के बाद में मैं इसे चेक कर रही हूँ और ये मेरा केक परफेक्ट 30 मिनट में बेक हो चुका है। तो ये टाइम कम या ज़्यादा हो सकता है, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। इसके लिए आप एक टूथपिक केक में डालें और इसको आप देख चेक कर लें। यदि क्रम्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं, टूथपिक क्लीन है, तो आप गैस को बंद कर दें और इस केक को बाहर निकाल लेंगे। और बाहर निकालने के बाद करीब थर्टी मिनट के लिए हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। थर्टी मिनट्स जब तक ये केक ठंडा होता है तब तक हम यहाँ पर इसका एक पाइनएप्पल क्रश बना लेते हैं। पाइनएप्पल क्रश मार्केट में इजीली मिल जाता है, पर जब आपको इस तरह से कोई पर्टिकुलर एक बहुत टाइम के बाद केक बना रहे हैं और आपके पास पाइनएप्पल क्रश नहीं है तो बहुत ही ईजीली आप इस तरह से फ्रेश पाइनएप्पल या कैंड पाइनएप्पल कोई भी लें, उसे बारीक कट कर लें और इसे एक मिक्सर जार में डालें। अब हम यहाँ पर चौथाई कप चीनी डालेंगे और साथ ही में हम यहाँ पर एक कॉर्न चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे और हम थोड़ा सा इसमें येलो Food कलर डालेंगे। अब हम यहाँ पर करीब चौथाई कप पानी डालेंगे और इसे मिक्सर जार का ढक्कन लगाकर अच्छे से पीस लेंगे ताकि सभी अच्छे से ब्लेंड हो जाए। तो ये अच्छे से ब्लेंड हो गया है। अब हम इस तैयार मिक्सचर को एक पैन में डालेंगे और पैन में डालने के बाद में हम इसे स्टार्टिंग में हाई फ्लेम पर कंटिन्यूस हिलाते हुए पकाएंगे। उसके बाद हम इसकी फ्लेम लो कर देंगे और इसे एकदम गाढ़ा होने तक पका लेंगे, जिस तरह से कि मार्केट का पाइनएप्पल क्रश होता है। मैं पहले वाले वीडियो जिसमें मैंने पाइनएप्पल केक बताया था, वहाँ पर मैंने घर पर ही पाइनएप्पल जेल बनाना सिखाया है, तो आप वह भी चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पर उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं पर आपको कुछ डिफरेंट देने के लिए आज मैंने ये पाइनएप्पल क्रश बनाया है, जिसे हम फ्रेश पाइनएप्पल या कैंड पाइनएप्पल दोनों से बना सकते हैं। तो टिन वाला लें या फिर फ्रेश लें, आपका ये जो पाइनएप्पल क्रश है बहुत ही बढ़िया और स्मूथ बनेगा। आप देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है और इस तरह से गाढ़ा होने के बाद में हम गैस को बंद कर दें। चौथाई चम्मच हम पाइनएप्पल एसेंस डाल देंगे और इसे अच्छे से एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। जब तक हमारा ये ग्लेज बना तब तक हमारा ये जो पाइनएप्पल केक का स्पॉन्ज है ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। इसे डीमोल्ड कर दें और डीमोल्ड करने के बाद में भी इसे करीब थर्टी मिनट के लिए अच्छे से ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद हम इसके ऊपर की जो डोम शेप है इसे निकाल देंगे और साइड के जो आप देख रहे हैं, क्योंकि हमने इसे कढ़ाई में बेक किया था तो साइड्स के और बॉटम पार्ट इसका थोड़ा सा डार्क हो गया है, तो उसे आप ज़रूर रिमूव करें क्योंकि पेस्ट्री एकदम soft होती है। तो इस तरह से इसे रिमूव करना ज़रूरी है। तो चारों साइड्स को अच्छे से रिमूव कर लीजिए। तो इसके लिए आप एक सेरेटेड नाइफ़ लें जो कि स्पेशली केक स्लाइसेस और ब्रेड स्लाइसेस करने के काम में आता है, जिसे बहुत ही नीट एंड क्लीन स्लाइसेस होती हैं। तो इस तरह से अब हम इसको तीन स्लाइस में डिवाइड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे दो स्लाइस में भी डिवाइड कर सकते हैं, क्योंकि केक की हाइट अच्छी बनी है तो मैं यहाँ पे तीन स्लाइस में से डिवाइड कर रही हूँ। तो इस तरह से आप देखिए बहुत ही आसानी से हमने इसे स्लाइसेस में डिवाइड कर लिया है। ये काम थोड़ा सा प्रैक्टिस का ही है, जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएंगे आपकी स्लाइसेस अच्छी बनेंगी। अब हम यहाँ पर एक cup non dairy whipping cream ले रहे हैं, उसे हम स्टिफ पीक्स आने तक विप कर लेंगे। इसका डिटेल रेसिपी मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ, तो आप वहाँ जाकर भी चेक कर सकते हैं किस तरह से हमें इसे विप करना होता है। तो स्टिफ पीक्स आ चुके हैं, अब हम यहाँ पर विप करना बंद कर देंगे। केक तैयार है, हमारा क्रश तैयार है और साथ में क्रीम भी तैयार है। अब हम एक एक करके इस तरह से इस केक के स्पॉन्ज को रखेंगे और उसके ऊपर हम सोकिंग सिरप से इसे सोक करेंगे। तो जो मेरा पास टिन पाइनएप्पल का सोकिंग सिरप था वही मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे चीनी और साथ ही में बराबर मात्रा में पानी को मिलाएं और आपका सोकिंग सिरप तैयार हो जाएगा। और हम यहाँ पर विप्ड क्रीम को इस तरह से हर लेयर के बीच में लगाएंगे और इस प्रोसेस को तब तक कंप्लीट करेंगे जब तक कि हमारी तीनों स्लाइसेस यहाँ पर लग नहीं जाती हैं। और बीच-बीच में हम इस तरह से पाइनएप्पल क्रश को भी लगा देंगे ताकि हमें पाइनएप्पल का काफ़ी अच्छे से स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आए। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये फैल रहा है और हमने बहुत ही आसानी से घर पर रखे हुए इंग्रेडिएंट से इसे ईजिली बना लिया है। तो इस तरह से घर पर रखे हुए सामान से आप बहुत ही अच्छे, खूबसूरत और टेस्टी केक्स बना सकते हैं। आप देखिए हमने यहाँ पर कोई भी ऐसा टूल अभी तक इस्तेमाल नहीं किया है जो कि हमारे घर पर अवेलेबल नहीं है। तो इस तरह से मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपको सिंपल और इजी तरीके से केक बनाना सिखा सकूँ ताकि सभी लोग बेकरी और बेकरी से भी अच्छे केक्स और पेस्ट्रीज़ घर पे बनाकर एंजॉय कर सकें। तो इस तरह से अब मैं यहाँ पर ये थर्ड लेयर भी रख दूँगी और इस पाइनएप्पल क्रश को आप बनाकर फ्रिज में एक से दो वीक तक स्टोर भी करके रख सकते हैं, पर इसे आप बॉटल में रखें और ढक कर रखें। तीनों स्लाइसेस मैंने यहाँ पे रख दी हैं। अब टॉप लेयर, लेयर को और जो इसके साइड्स हैं उन्हें भी हम क्रीम से अच्छे से कवर देंगे और कर देंगे और साथ ही में इसे स्मूथ करने की कोशिश भी करेंगे ताकि थोड़ी सी फिनिशिंग आ जाए। ये स्मूथ करना, डेकोरेट करना, काफ़ी लोग बोलते हैं हमसे फिनिशिंग नहीं आती है, तो ये सिर्फ प्रैक्टिस का ही की ही बात है। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, जितने केक्स बनाएंगे, आपकी उतनी ही अच्छी इस पर प्रैक्टिस होती जाएगी। तो इस तरह से हमें इसे पहले इवनली स्प्रेड कर लेना है। आप क्रीम की मात्रा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इस तरह से टॉप लेयर के बाद में हम इसके साइड्स भी अच्छे से कवर कर देंगे। तो आप देखिए हमने यहाँ पर केक को खूब अच्छे से सब तरफ से कवर कर दिया है। मैंने साइड से बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं लगाई है और सबसे टॉप पर मैं यहाँ पर घर का बना हुआ पाइनएप्पल क्रश डाल दूँगी और इसे अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा इसका कलर और लुक आया है और बहुत ही अच्छे से ये स्प्रेड भी हो रहा है। इस तरह से स्प्रेड होने के बाद में हमारा ये अब केक पेस्ट्री के फॉर्म में कट होने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे चाकू की सहायता से दो शेप, दो पीसेस में कट कर लेंगे और आप देखिए कितनी अच्छी इसकी लेयर्स आई हैं और बहुत ही अच्छे से हमारा ये पेस्ट्री बनकर आया है। तो इस तरह से अब हम इसके ऊपर फाइनल गार्निशिंग करेंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है और एकदम पेस्ट्री का लुक इसमें आता है। तो एक ऊपर आप विप्ड क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में भर दिया था। एक छोटा सा रोजेट बनाएँ, उसके ऊपर चेरी रखें और साथ में हम यहाँ पर पाइनएप्पल की पीसीस इसे फाइनल गार्निश करेंगे। तो इस तरह से हमारी बहुत ही खूबसूरत सी घर में बनने वाली बिना अंडे की पाइनएप्पल पेस्ट्री तैयार हो चुकी है, जिसे अब मन चाहे तब बनाएं। ओकेजन, फेस्टिवल्स, बर्थडेज पे बनाकर, पार्टी से बनाकर आप इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरह की रेसिपीज़ हमारे साथ आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आप देखिए इसे इस तरह से आप फ्रिज में ठंडा ठंडा रख कर सर्व कीजिए, बहुत ही बढ़िया और टेस्टी लगता है। और अब मैं आपको इसको कट करके बताती हूँ कितना soft और मॉइस्ट बना है कि देखिए कितनी आसानी से ये कट हो रहा है और बहुत ही लजीज बना है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर शेयर करें। Thank you.